प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज बैंगलोरू में भारत उर्जा सप्ताहकाउद घाटन किया। है और इस सेक्टर में अभूत पूर संभावनाय है। बता दें कि हरित उर्जा के क्षेत्र में भारत के बढ़ती कदम को प्रदर्शित करने के उद्देश से ये कारिक्रम आईजुत किया गया है। कारिक्रम में 34 देश के मंत्री और आश्टर अध्यक्षों ने भाग लिया है। इसे के साथ इस कारिक्रम में भारत के उर्जा भविष्यकों चुरोंतियों और अवसर पर चर्चा करने के लिए 30,000 से अधिक प्रतनी भी 1000 प्रदर्शक और 500 वक्ता एकत्र हुए हैं। हम अपनी रिफाइनिंग इंडिस्ट्री को लगातार इंडिजीनियस, मोडनाईज और अप्ग्रेड कर रहे हैं। हम अपनी पेट्रोकेमिकल प्रोडक्शन केपिसिटी को बढ़ाने की दिशा में भी बहुत तेजी से काम कर रहे हैं। भारत के रीच टेकनोलोजी पोटेंशल और ग्रोइंग स्टार्ट अप इको सिस्टिम का उप्योग करके आप सभी अपने एनर्जी लेंड्सकेप का विस्तार कर सकते हैं। साथियों हम 2030 तक अपने एनर्जी मिक्स में नेट्रल गैस कंजम्शन को बढ़ाने के लिए भी मिशन मोड पर काम कर रहे हैं। इसे 6% से बढ़ा कर 15% करने का लक्ष तैक किया गया है। हमारा वन नेशन वन ग्रीड ये विजन इसके लिए सभी जरूरी इंफ्रासेक्टर उपलब्द कराएगा। हमारा प्रयास है कि LNG टर्मिलल रीक एसिपकेशन छम्टा को बढ़ाया जाए। 2014 में हमारी छम्टा 21 mm TPA की थी जो 2022 में करीब दोगुनी हो गई है। इसे और बढ़ाने के लिए काम जारी है। बूरे डिपोट TCP 24